प्रेम कहानिया हैं जिनकी शुरुआत बिग बॉस के घर में हुई और अंत भी बिग बॉस के घर में ही हुआ मधुरिमा तुली और विशाल आदित्य सिंग का जिक्र हम यहां पर आपसे कर रहे हैं घर के अंदर इनके फैंस ने सोचा शायद प्यार एक छट के नीचे रहते हुए जाग जाए मगर अपसोस जो हुआ वो इसते बिलकुल उलच मधुरिमा और विशाल के प्यार ने बिग बॉस का फिनाले करीब आते आते पूरी तरह से दम तोड़ दिया बीते दिनों खबर आई ये तोनों एक पार फिर से आपको नजर आएंगे प्यार के फूल फिर से खिलेंगे अब मधुरिमा ने विशाल संग पैचप पर अपनी तोड़ दी है चुपी दे दिया है शौकिंग स्टेटमेंट जी हाँ मधुरिमा तुली सलाम एश्क के लिए विशाल आदित्य सिंग के साथ दोबारा काम कर रही है और इस बारे में बात करती हुई वो कहती है हम अब पहले से काफी ज्यादा मैच्योर हो चुके है मधुरिमा ने कहा ये डांस परफॉर्मेंस जिसे हमने सलाम एश्क में प्रस्तुत किया ये हमारे रिष्टे का एक सफर है जिसमें कई सारे उतार चढ़ाव रहे हर रिष्टा हमेशा सफल नहीं होता हम पहले से काफी समझतार हो गए है और अपनी जिंदगी में हो रही परेशानियों को बहतर धंग से संभाल रहे है मधुरिमा तुली ने कह दिया है साफ तौर से कि अब विशाल के साथ रिष्टा दोबारा जुर्णा मुम्तिन नहीं है अब वो काफी ज्यादा समझतार हो चुकी है बाकी कपल्स की अगर बात करें तो सिगनास के रिष्टे का फ्यूचर दिखाई नहीं पड़ रहा है माहिरा पारस एक दूजे को फ्रेंड जोन कर चुके हैं रश्मी दिसाई की जोड़ी हाला की उमर रियास के साथ बन रही है और इन सब के बीच में सबसे खास बात यहां पर आसीम रियास और हिवानशी खुराना का प्यार साथ वे आसमान पर पहुँच गया है नेक्स्ट नाइन नीउस से मेघा की रिपोर्ट